आज हम कक्षा-9 वीं के दूसरे अध्याय अध्याय का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है वाख, जिसने लिखा है ललित। ललित के बारे में हम जान लें, ये एक कवित्री हैं और ललित के बारे में कहा जाता है ये एक कश्मीरी भाषा की लोकप्रिय संत कवित्री है। ललित का जन्म 1320 के लगभग कश्मीर के स्थित पम्पोर के सिंहपुर गांव में हुआ था। उनके जीवन के बारे में प्रामाणिक जानकारी नहीं मिलती है। ललित को ललेश्वरी, लला, योगेश्वरी, ललिपा आदि नामों से भी जाना जाता है। उनका देहांत सन तेरह सौ इक्यानवे के आसपास माना जाता है। ललित की काव्य शैली को वाक के नाम से जाना गया। जिस तरह हिंदी में कबीर के दोहे, मीरा के पद, तुलसी की चौपाइयाँ और रस खान के सर्वे प्रसिद्ध हैं, उसी प्रकार ललित के वाक प्रसिद्ध हैं। अपने वाक के जरिए उन्होंने जाति, धर्म की संकीर्णता पर उठकर भक्ति के ऐसे नए रास्तों पर चलने पर जोर दिया जिनका जुड़ाव जीवन से ही है। उन्होंने धार्मिक आडंबरों का विरोध किया, प्रेम का सबसे बड़े मूल्य बताया। लोक जीवन के तत्वों से प्रेरित ललित की रचनाओं में तत्कालीन पंडिताई भाषा, संस्कृत दरबार के बोझ से दबी फारसी फारसी के स्थान पर जनता की सरल भाषा का प्रयोग हुआ है। यही कारण है कि ललित की रचनाएं सैकड़ों साल से कश्मीरी जनता की स्मृतियों और वाणियों में आज भी जीवित हैं। वे आधुनिक कश्मीरी भाषाओं की प्रमुख स्तंभ मानी जाती हैं। आइए तो जाने पहला वाक। हमारे इस जीवन में विद्यार्थी के भक्ति कालीन विद्यार्थियों की भक्ति काल की व्यापक जन चेतनाओं को और उनकी अखिल भारतीय स्वरूप को परिचित कराने के उद्देश्य से यहाँ ललित के चार वाक को हिंदी अनुवाद में प्रस्तुत किया जा रहा है। पहले वाक में ललित ने ईश्वर प्राप्ति के लिए किए जाने वाले अपने प्रयासों की व्यर्थ लफ्ज को व्यर्थ होने वाले प्रयासों की चर्चा की है। दूसरे में बाह्य आडंबरों का विरोध करते हुए यह कहा कि अंतःकरण से ही संभावी होने पर ही मनुष्य की चेतना का व्यापक हो सकती है। दूसरे शब्दों में कहें तो इस माया जाल से कम से कम लिप्त होना चाहिए। तीसरे वाक्य में कवित्री ने आत्मलोचन की अभिव्यक्ति हुई है। वे अनुभव करती हैं कि भव सागर से पार होने के लिए सत्कर्म की ही सहायक है, आवश्यकता है। भेदभाव का विरोध और ईश्वर की सर्वव्यापकता का बोध चौथे वाक्य में है। ललित ने आत्म ज्ञान को ही सच्चा ज्ञान मार्ग बताया है। तो जाने प्रस्तुत वाक्य।
प्रस्तुत वाक्य का अनुवाद मीरा कांत ने किया है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो पहला वाक्य
शुरुआत करते हैं। वाख। रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, जाने कब सुनो सुने मेरी पुकार, कर दे भव सागर पार। पानी टपके कच्चे सकोरे, व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे, जी में उठती रह रह हूक, घर जाने की चाह है घेरे। देखो यहाँ पर भवसागर का मतलब है संसार रूपी समुद्र, और सकोरे का अर्थ है मिट्टी का पात्र, और हुक का अर्थ है तड़प या वेदना। देखिए प्रस्तुत वाक्य में जो कवित्री है ललित, उसने कहा कि परमात्मा की प्राप्ति के लिए जो भी संसारिक प्रयासों को व्यर्थ बताया है। कवित्री ललित ने कहा परमात्मा प्राप्ति के लिए विभिन्न प्रयासों की चर्चा की है। वह बताती है, कवित्री कहती है, रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, अर्थात अपनी जीवन नैया को कच्चे धागे से बनी रस्सी से खींचने का प्रयास कर रही है। पता नहीं, ना जाने का मतलब पता नहीं, ईश्वर उनकी पुकार को कब सुनेंगे और उन्हें इस भवसागर से पार करेंगे। देव भवसागर पार, अर्थात उन्हें पता नहीं कब मुक्ति मिलेगी इस इस संसारिक मोहमाया से। कच्चे सकोरे लिखा है यहाँ पर, पानी टपके कच्चे सकोरे, अर्थात जिस प्रकार कच्ची मिट्टी के सकोरे से बना हुआ पात्र होता है जो थोड़ी सी ही ठेस लगने पर टूट जाता है, वैसे ही मेरे प्रयास क्या सब हो रहे हैं, व्यर्थ हो रहे हैं। ईश्वर को पाने की सच्चे प्रयास कच्ची माटी की भांति कमजोर साबित हो रहे हैं, इसलिए कवित्री ने प्रयासों को कच्चे सकोरे कहा है। वह कहती है कि वह मोह माया के जाल में फंसी है, उसके प्रयास स्वाभाविक रूप से ही कमजोर हैं। आगे कहते हैं जी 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 में उठती रह रहे हुक, इसका मतलब है वो कहती है, कवित्री कहती है कि बार बार मेरे हृदय में ईश्वर को पाने की तड़प उठती है, परंतु कहते हैं कि संसारिक भवभावना से छुटकारा पाना चाहती है, ईश्वर को पाना चाहती है, परंतु मोक्ष प्राप्ति के सभी मार्ग, जो घर जाने की चाह का मतलब है ईश्वर की प्राप्ति, परंतु मोक्ष प्राप्ति के सभी मार्ग जो हैं वो बंद हो चुके हैं और रह रह के उसके मन में मोक्ष की प्राप्ति की हुक उठती है। सेकंड देखिए, खा खाकर कुछ पाएगा नहीं, ना खाकर बनेगा अहंकारी। सम खा तभी होगा संभावी, खुलेगी साकल बंद द्वार की। अब देखो, अहंकारी का अर्थ है यहाँ पर घमंडी, सम का अर्थ है यहाँ पर शम या इंद्रियों का शमन या नियंत्रण, संभावी समानता का भाव, इंद्रियों को नियंत्रित करने का भाव, साकल का अर्थ है कुंडी या बंधन, जो कुंडी लगाते हैं उस प्रकार की। अब देखो, कवित्री कहती है कि खा खा कर कुछ पाएगा नहीं, अर्थात संसारिक वस्तुएँ खा खा कर उन सुख सुविधाओं का उपभोग करने से व्यक्ति को कुछ नहीं मिलेगा, और ना खाकर अर्थात व्रत, तप, तपस्या करने से व्यक्ति को ऊपर क्या अहंकारी बन जाएगा, उसे अपने ऊपर घमंड हो जाएगा। वो कहते हैं ये दोनों ही जो स्थितियां हैं वो सुख नहीं देती। कहते हैं ये सुख नहीं देती। यदि व्यक्ति को खाना है तो सम खाए, अर्थात अपनी बाह्य इंद्रियों पर नियंत्रण रखना सीखे। सम खाए तभी होगा संभावी, अर्थात व्यक्ति जब अपनी इंद्रियों को अपने वश में कर लेता है तब वह क्या हो जाता है, संभावी हो जाता है, समानता का भाव रखने लगता है। फिर उसे संसारिक सुख साधना अपनी ओर नहीं खींच पाते। खुलेगी बंद साकल के द्वारा लिखा है, खुलेगी बंद यानी द्वार, साकल का प्रयोग इसलिए किया है कि कवित्री ने कहा तभी हमारी बुद्धि जो है, जो चेतना या उसमें अपनी बुद्धि के बारे में कहा, व्यापक अर्थ में उसका बताया है कि हमारी बुद्धि तब जाकर व्यापक होगी, बढ़ेगी, हमारे ज्ञान के नेत्र खुल जाएंगे, फिर हम हमारा जो मन है वो मोह माया में नहीं फंसेगा। खुलेगी साकल बंद द्वार की। आगे बढ़े तीसरा, आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सूक्ष्म सेतु पर खड़ी थी बीत गए दिन आह, जेब टटोली कोड़ी ना पाई, माझी को दूं क्या उतराई। सूक्ष्म सेतु का अर्थ है सूक्ष्म नाड़ी, जैसे इंगल और पिंगल को जोड़ने वाली नाड़ी कहा जाता है। कोड़ी का अर्थ है मूल्य, दाम। माझी का अर्थ है यहाँ पर नाविक, यहाँ पर माझी का अर्थ नाविक है, लेकिन यहाँ पर ईश्वर माना गया है उसे। उतराई का अर्थ है नाविक को दिए जाने वाला शुल्क। अब कवित्री कहती है, अभिव्यक्त करती है, उनका मत है कि संसारिक बाधाओं से छुटकारा पाने के लिए व्यक्ति द्वारा किए गए सत जो कर्म है वही मद, मददगार सिद्ध होते हैं। यानी आई तो मैं सीधी राह पर थी, कर्म करने आई थी मैं यहाँ पर, लेकिन गई ना सीधी या, यानी मनुष्य जब इस संसार में आता है तो वो क्या करता है, छल कपट के रास्ते पर विकसित हो जाने लग जाता है, उसकी तरफ बढ़ने लगता है और वह ईश्वर से निरंतर दूर हो जाता है। सूक्ष्म सेतु से अभिप्राय है सूक्ष्म नाड़ी रूपी पुल।
जो हठ योग शरीर की तीन प्रकार की नाड़ियों में से एक होती है। पहले कवित्री ने हठ योग को ईश्वर प्राप्ति का साधन माना, पर ईश्वर प्राप्ति ना हो सकी और उसमें ही उसने अपना सारा समय व्यर्थ कर दिया है। जेब टटोली कोड़ी ना पाई, इसका अर्थ है मनुष्य जब आखिरी वक्त में अपने जीवन में किए गए कार्यों का लेखा जोखा अर्थात उनका मूल्यांकन करता है तो उन्हें सत्कर्मों, जो अपने द्वारा किए गए कर्मों की संख्या बहुत ही ना के बराबर लगती है। उसे लगता ही नहीं मैंने कुछ अच्छे कर्म किए हैं। और उन पे जो उसने बुरे कर्म किए होते हैं, जो अमानवीय कार्य किए होते हैं, उनकी बहुलता यानी उनकी संख्या बहुत अधिक होती है। उसने छल कपट में अपने स्वार्थ को सिद्ध कर लिया, अपने छल कपट से अपने स्वार्थ को सिद्ध किया। वो कहता है, यहाँ माझी माझी को क्या बताया है? वैसे तो नाविक है, लेकिन यहाँ पर हमारा नाविक कौन है? हमारा ईश्वर। तो उसने कहा कि इस भाव सागर को, इस संसार रूपी सागर को, संसार को पार करने के लिए मैं ईश्वर को क्या दूँ? नाविक का मतलब है ईश्वर को क्या दूँ? मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। और ईश्वर इस भवसागर से पार करने के लिए, संसार रूपी मोह माया से त्याग करने के लिए हम उसके, हमारे पास कुछ भी देने के लिए उसको क्या चाहिए? हमारे कर्म। कहता मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि हठ योग के चक्कर में पड़कर मैंने तो कुछ भी अर्जित नहीं किया। अर्थात माझी को मैं क्या दूँ? उतराई। हमारा लास्ट है। थल थल में बसता है शिव ही, भेद न कर क्या हिंदू मुसलमान, ज्ञानी तो स्वयं को जाने वही है साहिब से पहचान। थल थल का अर्थ है कण कण, भेद का अर्थ है अंतर, साहिब का अर्थ है ईश्वर अल्लाह, दोनों ही रूप में से कहा जाता है। वो कहते हैं कि ईश्वर जो है वो कहाँ है? सर्वव्यापक है, फिर तो कण कण में बसा है। ईश्वर प्रत्येक स्थान पर बसता है, इसलिए कहीं भी ढूँढने की आवश्यकता नहीं है। हमें हिंदू मुसलमान में कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए। ईश्वर को जानने के लिए मनुष्य को अपने अंतःकरण को पवित्र और शुद्ध करके उसे सच्चे आत्मज्ञान द्वारा ही प्राप्त कर किया जा सकता है या होगा। यदि ज्ञानी है तो कहता है, यदि सच में मनुष्य आत्म ज्ञानी बनना चाहता है, उसे यदि मनुष्य को आत्मज्ञान हो जाएगा तो वह अपने ज्ञान रूपी नेत्र से ईश्वर के दर्शन करने में सफल हो जाएगा, यानी स्वयं को पहचानने में सफल हो जाएगा। अतः ईश्वर को जानने से पहले में अपने आत्मज्ञान अर्थात स्वयं को जानने की अधिक आवश्यकता है। हमें धार्मिक संकीर्णताओं से ऊपर उठना चाहिए। हिंदू मुसलमान सभी ईश्वर की संतान है, अतः उनमें भेद नहीं करना चाहिए। आगे कहते हैं, वही है साहिब से पहचान, अर्थात सच्चा ज्ञानी वही है जो स्वयं को जान लेता है और स्वयं को जानकर ही ईश्वर को पहचाना जा सकता है।
आशा करती हूँ आप सभी को ये अध्याय अच्छे से समझ आओगा। नए चैप्टर के साथ दोबारा मिलेंगे। धन्यवाद।